Hello everyone, welcome to in my YouTube channel UPSC academy. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AMU Entrance Exam का जो सिलेबस है for M.Sc Agriculture Entomology. तो Entomology के लिए जो आपका M.Sc के लिए सिलेबस होता है उसकी हम बात करने वाले हैं। और, अ, किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो एक छोटी सी वीडियो जो आपके लिए मैं बना रहा हूँ। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो इसमें अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो सिलेबस है, सबसे पहले हम सीट देख लेते हैं। 4 सेमेस्टर का ये आपका M.Sc होती है, मतलब 2 इयर्स की, और इसमें 8+2 का इनका इंटेक है, जिसमें 2 सीट्स जो हैं वो ICR कोटा के थ्रू यहाँ फिल होती हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन जो एग्जाम है उसको हम बाद में बात करेंगे। पहले इस, अ, का जो, अ, कोर्स का जो सिलेबस है उसको हम ध्यान रखते हैं। टेस्ट पेपर की जो डिटेल होगी वो यहाँ पर दी है। तो सेक्शन 1 आपका यहाँ पर जो है वो general awareness in agriculture and related branches of life science biological sciences. तो इससे 75 मार्क्स का आपका ये पेपर होगा, 1.5 घंटे का आपको यहाँ टाइम मिलेगा। सेकंड सेक्शन आपका सब्जेक्ट पेपर Entomology का होगा जो 25 मार्क्स का है। सेक्शन थर्ड देखें सब्जेक्ट पेपर प्लांट, अ, पैथोलॉजी है जो 25 मार्क्स का होगा, 30 मिनट्स का। सेक्शन 4 आपका जो है वो नेमाटोलॉजी का है और ये आपका 25 मार्क्स 30 का। अब देखो यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, अब आपको यहाँ देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजन होता होगा। ठीक है, तो यहाँ ऊपर लिखा है there shall be one objective type of paper with the following components and duration, time दिया है और कितने मार्क्स का ये दिया है। यहाँ पर जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। There shall be combined admission test, जो सेक्शन 2 3 4 दिए हैं यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर पहले मैं यहाँ चलता हूँ एडिशनल इन्फॉर्मेशन, फिर मैं यहाँ पर बात करूँगा। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में एक किसके लिए होगा, एक टेस्ट होगा M.Sc Agriculture Entomology के लिए, M.Sc Agriculture Plant Pathology, M.Sc Agriculture Nematology in the faculty of agriculture sciences. तो इन तीनों, अ, सीट्स के लिए, तीनों के लिए एक ही पेपर होने वाला है जो आपका, अ, एक पेपर होगा। अब देखो इसमें आपका सेक्शन 1 जो है वो कंपलसरी है। अगर आप मान लो कि Entomology के लिए दे रहे हैं तो आपको ये सेक्शन 2 करना है, प्लांट पैथोलॉजी में सेक्शन 3 करना है, और अगर आप नेमाटोलॉजी से सिर्फ नेमाटोलॉजी देना चाहते हैं तो आपको सेक्शन 4 करना है। Candidates will have to choose to attempt any one section, two sections of all three, uh, sections from section 1, section 2, 3 and 4 as per their indicated choice while filling the application form. जब आप जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं उस समय आपने जो भी भरा होगा, आपने Entomology भरी है या फिर आपने प्लांट पैथोलॉजी या नेमाटोलॉजी, तो हम यहाँ बात कर रहे हैं Entomology का। तो Entomology को आपको सेक्शन 1 एंड 2 करना है क्योंकि सेक्शन 1 इज कंपलसरी है, 2 आपको यहाँ करना है क्योंकि यहाँ पर हम Entomology की बात कर रहे हैं। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर, बीएससी हॉर्टिकल्चर या फिर BSc forestry not less than 55 marks 55% marks, मतलब अगर आपके 54% हैं बीएससी एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में या फिर फॉरेस्ट्री में, तो आप इस फॉर्म को नहीं फिल कर सकते। या फिर BSc life science bio science with zoology as a main subject और BSc zoology with not less than 55 marks, 55% marks in aggregate. Aggregate मतलब ओवरऑल टोटल मार्क्स की बात कर रहे हैं। Candidate should refer to allowed courses under important, जो नोट दिया है वो आप देख लें, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रूल्स के अंदर दिया है वो आप पढ़ लें। यहाँ पर एज लिमिटेड 27 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ ये सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ जो मेन सिलेबस है वो आपका ये है, ये सिलेबस आप याद रखना। तो सेक्शन 1 एंड 2 आपको करना है। अगर आप मान लो कि प्लांट पैथोलॉजी के लिए कर रहे हैं तब भी आपको यही पेपर आएगा, और अगर आप सेक्शन 4 मतलब नेमाटोलॉजी के लिए अगर आप जा रहे हैं तब भी आपको यही पेपर मिलेगा। तो अगर आपने तीनों भरे तो आपको, क्योंकि अलग-अलग टाइमिंग होगी इस पेपर में, तो अलग-अलग टाइमिंग के हिसाब से ये अलग-अलग पेपर होंगे। हो सकता है कुछ पेपर क्लैश भी करते हैं जब आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है। तो आपका Entomology का ये सिलेबस था, तो Entomology में आपको सेक्शन 1 और 2 करना है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है या कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर सेंड कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। I am ateek ahamad signing off.